श्रापित गुफा की कहानी। एक बार एक छोटे से गांव में केपी और जेपी नाम के दो सबसे अच्छे दोस्त थे। वे एक साथ रोमांच पर जाना पसंद करते थे और हमेशा नए और रोमांचक अनुभवों की तलाश में रहते थे। एक दिन उन्होंने जंगल के भीतर स्थित एक रहस्यमयी गुफा के बारे में एक आकर्षक कहानी सुनी। कहानी सुनते ही उनकी आंखों में इस पौराणिक गुफा गुफा के बारे में पता लगाने की इच्छा जाग उठी। उन्होंने कुछ स्नैक्स, पानी और एक टॉर्च पैक किया और गुफा ढूंढने के लिए निकल पड़े। गांव वाले उन्हें ये कहते हुए चेतावनी दी कि ये गुफा भूतिया है और ये खतरनाक है, लेकिन केपी और जेपी कहाँ किसी की सुनने वाले थे। जब उन्होंने जंगल में प्रवेश किया तो देखा सूरज की रोशनी पेड़ के घने पत्ते से संघर्ष करते हुए जमीन पर गिर रही है। जंगल में एकदम शांत था। उनको डर भी बहुत लग रहा था, लेकिन उनकी उत्तेजना ने उन्हें आगे बढ़ाया। कभी-कभार उल्लू की आवाज़ को छोड़कर जंगल में सन्नाटा था। अंत में वे गुफा के द्वार पर पहुंचे। गुफा बहुत बड़ा था और जंगल से ढका हुआ था। धड़कते दिल के साथ केपी और जेपी ने अंदर कदम रखा। गुफा नम थी और अंदर अंधेरा था। वे दोनों टॉर्च जलाकर अंदर जाने लगे। जैसे-जैसे वे गहराई में जाते गए, पानी टपकने की आवाज़ गूंज उठी, जिससे माहौल और भी डरावना हो गया। अचानक उन्होंने एक धीमी घड़घड़ाहट सुनी और उन्हें अंधेरे में चमकती हुई आंखें दिखीं। वह एक कुत्ता था, लेकिन कोई साधारण कुत्ता नहीं था। इसकी आंखें अलौकिक तीव्रता से चमक रही थीं। कुत्ता घायल और खोया हुआ लग रहा था, इसलिए केपी और जेपी दोस्ती का हाथ बढ़ाते हुए सावधानी से उसके पास पहुंचे। आश्चर्यजनक रूप से कुत्ते ने अपनी पूंछ हिलाई और उनका पीछा करने लगा। गुफा की गहराई में जाने पर उन्होंने दीवारों पर अजीबोगरीब चित्र देखे, जो डरावने और रहस्यमय थे। उसे किसी की अनुपस्थिति महसूस हो रही थी। अचानक उनके सामने लंबे बालों वाली सफेद साड़ी में एक आत्मा प्रकट हुई। यह एक प्राचीन अभिभावक।
की आत्मा थी, जो सदियों से गुफा की रक्षा कर रही थी। आत्मा ने उन्हें बताया, यह गुफा श्रापित है और कुत्ता उसी श्राप का शिकार था। केपी और जेपी ने श्राप तोड़ने और कुत्ते को बचाने का फैसला किया। उन्हें पता चला कि ऐसा करने का एकमात्र तरीका गुफा की गहराई में छिपी एक पहेली को सुलझाना था। अपने दिमाग का इस्तेमाल करके उन्होंने पहेली को समझ लिया और कुत्ते को उसकी पीड़ा से मुक्त करते हुए अभिशाप तोड़ दिया। जैसे ही श्राप टूटा, वह आत्मा केपी और जेपी को उनकी बहादुरी और दया के लिए धन्यवाद दिया और उस गुफा को छोड़कर हमेशा के लिए चली गई। कुत्ता और अब श्राप से मुक्त हो गया था। उसे और अपनी पूंछ को कृतज्ञतापूर्वक हिलाकर केपी और जेपी को धन्यवाद दिया। श्राप हट साथ ही गुफा को अपनी प्रकृति शांति वापस मिल गई। केपी, जेपी और कुत्ता गुफा से निकले और नायकों के रूप में गांव लौटे। गांव वालों के साथ वे अपने अविश्वसनीय कहानी साझा की और उन्हें साहस, दोस्ती और करुणा के महत्व को समझाया। और इसलिए केपी, जेपी और भूतिया गुफा की कहानी गांव वालों के लिए एक मिसाल बन गई। दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं।